हेलो फ्रेंड यदि आप लोगों ने स्कॉलर्शिप का फॉर्म भर दिया है तो जल्दी से स्कॉलर्शिप का स्टेटस चेक कर लीजे स्टेटस चेक करने के लिए आपको स्कॉलर्शिप की वेबसाइट ओपन करनी है और उसके बाद यदि आप Renewal हैं तो Renewal के लिए Login करेंगे यदि आपने नया Registration किया है, Fresh Registration किया है तो Fresh Registration के लिए जैसे आप Login करते थे सेम वैसे ही Registration Number, Password में आप अपना Password जो भी कुछ Mobile Number और Capture डाल करके Login करते थे तो सेम वैसे ही आपको इसको भी Login करना है और Login करने के बाद में आपके सामने कुछ Home Page ऐसा Open हो जाएगा इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है Check Current Status इस बटन पर क्लिक करेंगे, जब आप इस बटन पर क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा आपके सामने Page Open हो करके आएगा तो यहाँ पर आप क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर आपका Page Open हो करके आता है आपका Status Open हो जाता है, जो भी आपके Scholarship का Status है वो Open हो जाता है लेकिन आप लोगों को पता है मैं अपने सारे वीडियो पब्लिक नहीं करता हूँ कुछ वीडियो में प्राइवेसी लगा कर पोस्ट करता हूँ तो मेरे वो वीडियो वही लोग देख सकते जिन लोगों ने मेरा चैनल सबिस्क्राइब किया आपके scholarship में कोई error आ रहा है तो आप हमें comment करके बताए मैं उससे related वीडियो बनाऊंगा लेकिन आप लोगों को पता है मैं अपने सारे वीडियो पब्लिक नहीं करता हूँ तो मेरे सारे वीडियो देखने के लिए आपको मेरा YouTube चैनल सबिस्क्राइब करना पड़ेगा तो आपको scholarship दिलाने के लिए आपकी scholarship में जो भी error आएगा उस हर error से related मैं आपकी help करूँगा यदि आपकी scholarship आपके खाते में transfer नहीं हो रही है आपके status में कोई error आ रहा है तो उससे related भी मैं वीडियो बनाऊंगा आप हमें comment करके बताए यदि reply करके बताने योग है तो मैं reply करक बताऊंगा यदि reply करके बताने योग नहीं है वीडियो बनाने योग है तो मैं उसका वीडियो बना कर बताऊंगा कि आपको कौन सा documents किस office में जा करके जमा करना है और उसके बाद का process क्या है मतलब scholarship आपकी आनी चाहिए यह scholarship आपकी आएगी यदि आपकी scholarship में कोई required हो रही है कोई problem हो रही है status में कोई problem हो रही है तो उसमें आपका भाई है आपकी help करने के लिए तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए best of luck goodbye धन्यवाद